दोस्तों कोरोना और लोगडाउन के बाद अगर कोई चीज आपको घर से बाहर निकलने से रोक रही है तो वो है गर्मी जी हाँ दोस्तों इस भीचल गर्मी की वज़े से लोग अपने घरों में ही रहना पसंद कर रहे हैं लेकिन अगर आपको किसी मजबूरी में घर से बाहर निकलना है तो अपनी सेहत का ध्यान जरूर रखें क्योंकि गर्मी के दोरान हमारे शरी को सबसे ज्यादा नुकसान पहुँचता है इसलिए जितना हो सके हमको गर्मी से बचने की कोशिश करने चाहिए तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी टेप्स देने जा रहे हैं जो आपको इस चिल्चलाती दूप और गर्मी से जरूर राहत दिलाएंगे तो वीडियो के अंतक हमारे साथ बने रहेगा आई ये वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों पहली टिप तो ये है कि अगर आप घर से बहार बिलकुल न निकले अगर आप दिन के समय में दूप में बहार निकलना जरूरी है तो संस्क्रीम का प्रयोग जरूर करें इसके अलावा कैप और गीला तॉली और ठंडे पानी की बोतल साथ में जरूर रखें आई जानते हैं दूसरी टिप जितना ज्यादा हो सकते उतना निवू पानी का प्रयोग करें मौसमी फल जैसे की खरबूज, तरबूज, आम, खीरा, ककड़ी इस सबका सेवन जरूर करें, इनसे शरीर में पानी की कमी बिल्कुल नहीं होगी आई जानते हैं टिप नमबर 3 खाने में नमक समाने मात्रा में रखना चाहिए इससे ब्लेड प्रेशर कंट्रोल करने में मदद मिलती है कैफीन, शराब या फिर अत्यदिक चाय पीने से बचें क्योंकि इनके इस्तिमाल से शरीर में पानी की कमी हो सकती है अब आती है चौथी टिप तो दोस्तों गर्मी में धीले ढाले और पूरी बाजू के और हलके रंग के कपड़े पहनने चाहिए ये सूरज के परकोप से बचाते हैं और पसीरा सूखने में भी मदद करते हैं इस मौसम में आखों कभी पूरा दिहान रखना चाहिए इसलिए तेज धूप में अगर आप घर से बाहर निकल रहें तो संग्लासेस का इस्तिमाल जरूर करें आईए जानते हैं टिप नमबर 5 इसके अलावा अगर आप एक बोतल में परफ्यूम की थोड़ी कुछ भून्दे मिला कर और ज्यादा मात्रा में पानी मिला लें तो ये एस्प्री बोतल की तरह काम करता है और इसका इस्तिमाल करके आप रिफ्रेश महसूस कर सकते हैं बाकी दोस्तों इस बिशा में आपका क्या कहना है में कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसे इंटरेस्टेट वीडियोस को लगाता है देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथी बेल आइकन को भी प्रेस करें